ओम शांति दिल तक्त नशीन बनने की लिए दिल का सौधा करना पड़ता है इसलिए बाब का नाम दिल बाला पड़ा है तो दिल लेता भी है, दिल लेता भी है सच्चे दिल पर साहव राजी जब सौधा होने लग जाता है तो चत्राई बहुत करते हैं बाबल के साथ बच्चे पूरा सौधा नहीं करतें, थोड़ा रख लेते हैं फिर क्या कहते हैं, धीरे-धीरे करके देते जाएंगे किष्टों में सौधा करना पसंद करते हैं एक धक से सौधा करने वाले, एक के होने कारण सदा एक रस रहते हैं और उसमें सबसे नंबर एक बन जाते हैं सब में नंबर एक बन जाते हैं बागी जो थोड़ा-थोड़ा करके सौधा करते हैं एक के बज़ाए दो नाओं में पाहों रखने वाले सदा कोई ना कोई उझ्ग कि हलचल में एक रस नहीं बन सकते, इसलिए सौधा करना है, तो सेकंड में करू, दिल के टुकडे टुकडे नहीं करू. तो फिर क्या करना है आज अपने से, दिल हता कर क्या करना है, बाप से लगाई, एक टुकड़ा दिया था थ एक किष्ट दि, तो फिर कल संबन्धियों से दिल हता कर बाप को दे दी, दूसरे किस्ट दी, दूसरा टुकड़ा दिया इससे क्या होगा? बाब की प्रोपर्टी के हकदार नहीं बन पाएंगे तो इसले दिलाराम बाब को सची दिल पसंद है और टुकड़े टुकड़े में नहीं एक साथ एक बार में सेकंड में पसंद है आच्छे, आज 23 छे, 2000, 23 के इश्वरिय महवाकि है आज के साकार मुर्ली कसार, मीठे बाबा ने कहा मीठे बच्चे, तुम सब का प्राण आधार आया है तुम्हें जमखटों के दुख्यों की पीड़ा से चुडाने वह तुम्हें स्वर्ग का वर्सा देता, वह सर्वव्यापी नहीं है बाबा ने आज सबसे पहले यहीं कहा कि मैं दुख हरता सुख करता हूँ मैं तुम्हें क्या देता हूँ, स्वर्ग का वर्सा देता हूँ और बाबा केते हैं, तुम सब का कौन हूँ, प्राण आधार हूँ तो मैं सर्वव्यापी नहीं हूँ अपने बाप को सर्व ब्यापी कहना छोड़ो, सबको समझाओ कि सर्व ब्यापी नहीं हो सकता भगवान, कंकड़ पर्थर में नहीं है, प्रशन है इस राजयोग में कौन सा योग सदा कम माइंड है, उत्तर, इस राजयोग में प्रजा योग सदा ही कम माइंड है, क्योंकि राजा रानी के साथ साथ प्रजा भी चाहिए, ऐसे नहीं है, कि सिर्फ लक्षमी नारायन के राजे करने से, उनके राजा रानी महराजा महरानी बनने से राजे चल जाएगा, राजे में प्रजा भी चाहिए, इसलिए बाबा क्या कह रहे हैं, इस राज योग में प् सब कहते हैं हम महराजा महरानी बनेगे, हम राजियुक सिखने आए हैं, परंतु राजा रानी बनने के लिए तो बहुत ही मत चाहिए, पूरा बल होना चाहिए, बाप पर पूरा पूरा बली हार चड़े, तब राजाई में जा सकें, लक्षमी नाराण जो हमारी मामा और अक्मंड हो गे हैं, सब कुछ दे दिया तो ऐसा कर, निवाले लू नंबर बन में आते हैं, तो बाबा कहते हैं, ऐसे थोड़ी कुछ बचा लिया, कुछ दे दिया, है ने, आच्छों तो बाबा कहते हैं, गीत है पूरा बुलाते हैं, प्रीतमा को सजनी वा भक्ति कहा जाता है, प्रीतमा कौन है, किसकी प्रीत लगी है प्रीतम के साथ में, आत्मा रूपी प्रीतम, जो सजनी है न, तो प्रीतमा कौन है, आत्मा है, प्रीतम कौन है, प्रमात्मा है, तो सजनी वा भक्ति कहा जाता है आत्मा को, जो याद करती है इन करमेंद्रियों के द्वारा वो है आत्मा सजनिया है ना और वो है भक्त भगवान को बुलाती भगवान को याद करती है तो बुलाते हैं साजन को भगवान को अत्पा बाप को इसमें सर्विपयापी का घ्यान तो ठहरता नहीं प्रीतम को बुलाते हैं कि आन मिलो कहते हैं आन मिलो सजना, आन मिलो, है न, सौंग देखो, बाबा तो बताते हैं न, सौंग, अच्छे, आपने सुना न, कि जो ब्रह्म कुमारीज में, बीच बीच में बहुत प्यारे-प्यारे सुन्दर-सुन्दर गीत बजाए जाते हैं, वो गीत क्यों बजाए जाते हैं, ट्राफिक कंट्रोल के लिए है न, ट्राफिक कंट्रोल अर्थात होता ही है, जो आपके मन में वियर्थ संकल्प चलते हैं, जिन्हें आप आने के लिए, उसे क्या दे देते हैं, परमिर्शन, कोई भी विचार, कोई भी विकल्प, कैसा भी हो, नगेटिव हो, या आपके लायक है या उसे आप आने के लिए क्या दे देते हो, ग्रीन सिगनल देते हो, तो ट्राफिक कंट्रोल का माना होता है, कि आप परमात्मा से कनेक्शन करें, वियर्थ संकल्पों को समर्थी में लाने के लिए, वो ट्राफिक कंट्रोल से हम क्या करते हैं, परमात्मा से अपने मन को जोड तो गीतों की लाइनों में बहुत प्यारे प्यारे बाबा के महावाक्य होते हैं, और परमधाम में जाने के लिए भी कितने प्यारे प्यारे गीत बनाए हुए हैं, तो इसके लिए फिर हम क्या होता है, हमारा कनेक्शन बाब से जुड़ता है, तो फिर हमारे विचारों के लि ये पोलिस एक तरफ हाथ देता है कि जाओ और एक तरफ स्टॉप करता है ना तो ऐसे ही फिर जब आप पूरेट सिगनल दिखाएंगे तो वो भी चार आएंगे ने स्टॉप हो जाएंगे ग्रीन लाइट देंगे तो फिर वो आते रहेंगे है ना ऐसे तो बाबा केते अपने मन को ट्राफिक पॉलिस बनाना है ना तो कोई भी बात फिर ठहरेगी नहीं यहां बाबा क्या कह रहे हैं कि इसमें सर्व ब्यापी का ज्ञान तो ठहरता नहीं पृतम को बुलाते हैं कि आन मिलो जीव आत्माए अपने परमपिता परमात्मा को बुलाती है ओ परमपिता पर बाप को बुलाएंगे, कैसे है, तो सुख करने वाले को दुख में ही बुलाएंगे, अच्छा, तो बरोबर यह दुख द्हाम है, तो पृतम को बुलाते हैं, पृतम भगवाण एक है, क्रियेटर एक है, विश्व अत्वर स्रश्ति का चकर भी एक है, बच्चे जानते हैं कि कल योग से फिर सत्योग होगा, सत्योग में फिर से एक आदिस सनातन देवी देवता का राजय होगा, यह नौलेज है न, तुम बच्चे जानते हो प्रीतम कैसे आए हैं, जानते हो कि नहीं जानते हो, शिवतो हैं निराकार, जैसे आत्मा है, वैसे ही ह तुम्हारा बाप भी है إला-व्यार तुम सभा निराकार से अधारि में चुछाजी है। वो भी हम किसी प्रेणना से नहीं समझेंगे कि किसी लाइट को देख लिया, किसी चमकती हुई बिजली को देख लिया, उपर से किसी ने आकाश मानी कर दी, तो हम समझ लेंगे, नहीं समझ सकते ना, तो वही परमात्मा बार-बार कहते हैं कि यदि मैं कच्छ मच्छ में आता और मेरे इतने सारे सोरूख होते की शेर और क्या-क्या की दिखा देते हैं, सम्मा दिखा देते हैं, तो फिर उनको देख करके तुम ये ज्ञान क्यों ने समझे, ज्ञान समझ पाए क्या कच्छी मच को देख करके, पंच ततों की पूजा करके तुमने समझ लिया क्या है कि दरगती, सदगती, कर्म, कर्म, बिकर्म का गोहाराज समझा, कौन देवी देवता थे, कैसे थे, उन्ह मैं किसने बनाया, कृष्ण कौन था, राधी कौन थी, लक्ष्मी नारायन कौन थे, कुछ तो भी नहीं पता है, है ना, तो प्रेडना से थोड़े ना कुछ बात बनती है, और तुम जीव आत्माओं को समझाने के लिए, मैं को भी करमेंद्री मूँ चाहिए, बोलने के लि तो बाबा केते हैं, इस तरह से मैं आया हूँ ना, यहां, है ना, तुम जैसे आया हूँ पाट बजाने, अब निराकार बात कैसे आया, राजी हो, किसने सिखलाया, श्री कृष्ण तो सत्युक स्थापन करने वाला नहीं है, उनको रच्षेता नहीं कहेंगे, सभी जीव आ श्री कृष्ण सात्रश्य नहीं होता, श्री कृष्ण मा के गर्व से कैसे जन्म लेते हैं, वो भी बच्चों को साक्षात का कराया हूँ है, बाप कहते हैं, मेरा नाम रूतर भी है, गीता में भी है, यह है, रूतर ज्यान यक अर्था श्रीव का रच्जा हुआ, यक तो ज श्री कृष्ण नहीं कहेंगे, कहते ही हैं, वो गौड फादर, वो प्रान आधार, क्योंकि यह सब का प्रान आधार है, सभी को जम घटों के दुख की पीडा से चुड़ाते हैं, तो जरूर उनको आना पड़े, बाप कहते हैं, मैं कल्प कल्प के संकम यूगे आता हूँ, यही कल्यान कारी संकम यूग है, सत्यूग के बाद तो फिर दो कला कम हो जाती हैं, यही संकम यूग चर्टी कला का यूग है, इसमें बुद्धी से काम लेना चाहिए, नए के लिए तो बहुत सहत समझाते हैं, तुहारा बाप निराकार बरभिता परमातमा शिव है, उनको समझातों याद करो, बस और गुरु sä야दी के मंत्र सब है, भक्ति मार्ग के, ना तो गुरु अभर के मंत्र याद करने से, और ना ही ओं, ही ओ रिरीब, टेरम चामउंदाए, बिच्छे कहने से, और ना ही जै हनमान गयां गुछागष लेक पेसने जाज़ों, को जागर अ खुब चड़ोत्री देंगे तो धनवान बन जाएंगे अरे अधियर से ही लक्ष्मी के मंदिर में जा करके कोई धन देता, सारी चड़ा देता, उनको जेवर से पहना के भरपूर कर देता, उनको सजा देता मुर्तियों को, तो जो बाहर बैठे हैं, भिखारी जो दिन रात मं और ना ही उनको भाव होता धन का, तो ये सब अपने कर्मों का, श्रेश कर्मों का गुहाराज बाबा हमें समझाते हैं, कि जितना अधिक तुमारे कर्म श्रेश्ठ बनेगे, उतने ही तुम धनवान होगी, लेकिन फिर भी बाबा ये बात भी कहते हैं, कि जो जितना गिरा ह वो उतना उठेगा भी जो और जो जितना उठा है वो उतना गिरेगा भी, तो सबसे जास्ती भारत देश ही उठता है, और सबसे जास्ती भारत देश ही गिरता है, और बाबा ने अभी चार दिन के पहले के मुरली में भी कहा पहले, कि जो पिछाडी में जैसे अब देश मे जो और और धर्म में हैं, वो सब देखो कितने कहना चाहिए सुखी हैं, धर्मों, दूसरे धर्मों के, तो बाबा किती है उसका कारण है, क्योंकि जो बाद में आत्माय आती हैं, तो सबसे पहले वो यहां आ करके सुख भोगती हैं, क्यों भोगती हैं सुख? क्योंकि वो आंत तक, आप कितने अंप्यूर होते गैंे, बाबा कहे रहें in Satyyug, सत्ययगी आत्माय मोती हो, सुसुकों होते ही लेकिन फिर जैसे दो, प्रेता मैं आते हूं, आप सूरिवश्य से चंडरवश्य, 2 कलायं कम हो जाते हैं तो चर्टिकला और जो कमाई का युग है वो सिर्फ संकम युग है तो इस सब्वें बुद्धी से काम लेना है नए के लिए तो बहुत सहच समझाते हैं तुम्हारा बाप नीराकार परमपिता परमात्मा शिव है उनको याद करो बस और कुछ भी नहीं जो कु कुछ भी पढ़ करके आये हो शास्त्रों का ग्यान या जो भी सत्संग में आपने सुना कहानिया सुनी या जो भी कथाएं सुनी वो सबसे आपको कुछ भी नहीं फायदा होना है उससे आपकी किसी भी तरह की कमाई नहीं होनी है बल्कि स्थूल में यदि आप स्कूल में ज पढ़ा करके कोई पढ़ाई पढ़ते हैं, डॉक्टर एंजीनियर हैं, जिस चीज के लिए भी आप पढ़ाई पढ़ते हैं, जैसी भी पढ़ाई पढ़ते हैं, उससे तो भला आप छोटे मोटे नौकरी करके या बड़े नौकरी करके आप फिर भी शरीर निर्वाया हाथ अ आपन होने वाला है, समझना बुद्धी से ज्ञान को बाबा, किसी को ये नहीं कहते हैं कि भक्ति वालों को खीच लाओ, लेकिन परमात्मा कहते हैं सबको यहां ही आना है, और कोई दुनिया में है ही नहीं मेरे अलावा, इस संसार में, जो देवी देवता नहीं, तो फिर खुषियों के पास ताकत हो ही नहीं सकती, तो परमात्मा ही है, एक मुक्ती जीवन, मुक्ती दाता, तो सबको ले जाएंगे, वो तो अच्छे से जाओ, बुरे से जाओ, जबर जस्ती जाओ, या प्यार से जाओ, साथी बन कर जाओ, या पिछाडी में जाओ, जाना जरूर है, तो क्यों ना, खुषी-खुषी जाओ, आच्छे, तो बाबा कहते ही है, इस तरह से ये सब मंतर भक्ती का, वो सब कुछ काम नहीं आएगा, भक्ती आधा कल्प चलती है, फिर ज्ञान का वर्सा आधा कल्प चलता है, ज्ञान वहां नहीं रहेगा, ज्ञान दिया जाता है, दुख गती से सदगती में ले जाने के लिए, और वहां सदगती होती है, या जीवन मुक्त होते हैं हम, तो मुक्ती अवस्था एक होती है, और एक जीवन होते हुए भी आप मुक्त अवस्था में रहते हैं, तो उस दुनिया में ये ग्यान तो आपको चाहिए नहीं हो तो जो उरकांदी जी जिसको पुकारते थे वो राम नहीं? पतितफवनसीटा राम वो सीटा राम नहीं? नेराकार राम प्रभू के नाम जाप से आजबच आप से तब आपकी सद्कति होगी, वो भी कब जब आप उनके गुणों को अपने में धारन करेंगे, जो वो शक्तिय करना है आत्मा को प्योर बनाना है और यहां ही अधर जाकर आप नो वह तो दूसर तन टौड़ों को पर जा तो causal कैती है सीता कौन है आत्मा सीता कहती है राम है ना सीता राम सीता राम कहती है आत्मा राम को बुगाती है आच्छा निरागा राम को तो बच्चे जानते हैं कि सतियुग में एक ही धर्म रहता है सूरिवन्शी राज्य चलता है फिर राम राज्य करेता में दो कला कम हो जाती है ठीक वैसे ही जैसे चंद्रमापुनिमासी का फुल होता है, फिर स्लोली बहुत बारीकी से वो थोड़ा-थोड़ा कट होता है, जो हम इन स्थूलनेत्रों से देख नहीं सकते हैं, लेकिन बारीकी से कटता है, फिर हमावस्या में जाकर के एकदम खतम, मतलब वो दिखाई नहीं दे स्लोली आत्माओं की कलाए का मो को होता है है, फिर दिरे दिरे कट हो जाता है, तो फिर आधेकल्प के बाद चुरूह एन अच्या, अमावस्य पुनिमासी जिसे कहते हैं तो यसे ही शुक्ल पक्ष और क्रिश्न पक्ष कहते हैं, तो शुक्ल पक्षा था सुख के दिन और क्रिश्न पक्षा था दुख के दिन, आच्छा, तो बाबा कहते हैं वहां रावड आधी होते नहीं, कोई उपद्रव की बात नहीं, य पराया देश, पराया राज है, यह बाबा का राज नहीं है, जितने जल्दी आप समझ लेंगे, उतना ही अधिक प्रमात्मा की याद न रहेंगे, इस समें सब मनुष्य बंदर से भी बत्तर है, क्योंकि सभी में पांच विकार प्रवेश है, कितना मनुष्य में क्रोध है, ए ऐसे थोड़े ही पूच को आग लगी, और सारी लंका चल गई, विकारों रूपी जब तक आग सब में न ब्याब्त हो जाए, तब तक इस लंका को आग नहीं लग सकती, ऐसे थोड़ी पूच से आग लग जाएगी, जो मन में आयासु कह दिया, जो मन में आयासु बिख दि अब परमात्मा भी देखो, एक घर में कहते हैं, हाँ सपगला एक साथ रहते हैं, लेकिन फिर आपको सहन करना है, तो यही परमात्मा की प्राप्ती के लिए आपको जो सहन करने होते हैं, विकारों में नहीं कितना, किसी के साथ में गुस्सा नहीं करना, और जो भी बाबा ने हमें बताई है स्रीमत उस पर चलने के लिए जो कहते हैं तो वो सब ऐसे थोड़ी कि आप खा भोजन से वरत कर लें और बाबा कहें कि आप नो देट ब्रत्रा खोच अपल मत पहनो ये कपड़े पहनो वो कपड़े पहनो ऐसे सब कुछ कहते है या बाबा बाबा कहते है जो पूजन पाड सब छोड़ दिया मंत्रों चारण सब छोड़ दिया तो तुम्हें लोग बहुत कुछ कहेंगे वह सब सुदना ये थोड़ी है नहीं बाब हो करके तुम बच्चों को कैसे तुम्हारा मुह से निवाला चीनूंगा कैसी कहूंगा कि तुम नेराहार रहो कैसी कह सकता हूं एक बाब को अपने बच्चों की चिंता नहीं होगी कि वो भूखा है तो समझने की बात हैं वरत आपको भोजन का नहीं वरत आपको अच्छे विचारों का बुले विचारों को त्याग करने का और अच्छे विचारों को अपने में धारन करने का अच्छी सोच छुब्भाबना, शुब्सवंकल्ब, शुब्चिन्तन करने का, इसी तर ऐसे बाबा कहते हैं,not तो यहीं तो बापा कहते हैं, बाबा कहते हैं कि अभी देखो मनिश्यों में कितना कुरोध हैं, क्योंकि यह सब मैं तन हैं थे केसे मारते बाबा केते हैं तुम सब विकारी थे अब बाबा आकर रावड पर चीत पहना दे हैं बाबा केते हैं कितना कुछ लिख दिया है उसमें तो पूंच में आग लगा आई संग लगा चल गई तुम ब्रामण कुल भूशन पच्ची भी पहले पतित थे अभी तुम आय या रावड पर चीत पाते हो बापने आकर बुद्धी का ताला खोला है अब उस पर क्या करना है आपको गौड रेस का ताला डालेना है गौड रेस उपर से जो गौड की किरने आती है न वो फैली हुई होती है न तो आपको ऐसा अनुभो करना है कि आपके उपर में वो कि ने-स् Britt siguiente यह और आप उसके सानेख्यंदे में पालना पा रहे हैं और आपके साथ में परमात्मा की जो गॉड्रेस हैं वह खैने चल रहे हैं और आप उस आरा के नीचे अपने आपको अनुफह करेंगे तो आपको किसी भी तरह किमाया किसी भी तरह कि मुश्किल का सामना करना नहीं पड़ेगा, बाबा खुद देख लेगा, ना तो बाबा की जो आपकी सिर्फ उंगली और बाबा की ताकत है, करन करावन हार है ना, तो बाबा कहते हैं, बाप ने आकर बुद्धी का ताला खोला है, बुद्धिवानों की बुद्धी बाप है बुद्धिवानों की बुद्धी बाप है ना, मनुश्य तो क्या-क्या बात हैं सुना कर माथा ही खराब कर देते हैं, बाप कहते हैं यह फिर भी हो नहीं है, सर्व ब्यापी का ज्ञान पहले नहीं था, कहते थे परमात्मा बेयंत है, बेयंत कह, फिर उनको सर्व ब्यापी कह ब्रह्म तो रहने का स्थान है शीव बाबा ब्रह्म तत्व में रहते हैं इसलिए उनका नाम ब्रह्माड है हम आत्माएं भी वहां की रहने वाली है वे लोग फिर शिव को नाम रूप से न्यारा कह देते हैं यह सब समझाने की बाते हैं ना सुभी जब एक हफ्ता रेगुलर समझे तब कहां से जोली रख जाए समझाना है तुमारा बेहत का बाब भी है जिससे भारत को जीवन मुपती का वर्सा मिलता है बाकी सब को मुपती का वर्सा मिलता है बाब कहते हैं बच्ची अभिनातक पूरा हुआ तुम्हारे 84 चन्म पूरे हुई ना समय पाग पजाया है अब फिर बापस जाना है बाबा कर हमारे लिए राजधाने स्थापत करते हैं तो जरूर संकम पर स्थापत हो तब तो संकम तब तो सत्योग में तुम बरसा लो तुमको कितना अच्छा कर्म सिखलाते हैं तो लक्षमी नाराइन ने क्या-क्या तिया जो ऐसे उच बनी अ जहां तो है ही लक्षमी नाराइन का राजी यह है कल्यानकारी संकम यूग इसमें अच्छी रेती पुर्शार्थ करना हैं बाब कहते हैं यह देह का भान छोड़ अपने को आत्मा निश्यकर मुझ बाब को याद करो तुम ठक खाकर ठक गए हो ब्रमा मुक बन्शावली ब् आने वाला बाब है स्वादर्शन चक्र भी तुम फिर आते हो विष्णों को इस त्रकाल दर्शी नहीं है उन्होंने फिर विष्णों को अलंकार देती हैं वास्तों में त्रकाल दर्शी तुम ब्राह्मन दनते हो और अलंकार भी ब्राह्मनों की हैं बर्णों का भी समझाय चोटी है ब्राह्मन वर्ण भारत वासी चित्र बनाते हैं चोटी देते नहीं ब्राह्मन वर्ण गुम कर दिया है फिर क्या किया लौक एक में स्थूल में जो पंडा है वो शादी व्याया पूजा पाठ करते हैं उनको ब्राह्मन कह दिया और एक उनको चोटी रख दे कह दिय क pulse Grandpa भी में आरे हैं कि ए इसके बिना ब्रामढ केहते हैं कि जो मुन्में आया भो गया और हमने तो उना जाने कब से सुनते आ रहें आधम हमें पतह चल गया कि सुनते आ रहें तो कहते हैं कि ये तो चला आ रहा है, अब बाबा कहते हैं ये कैसे चला आ रहा है, तो मैं तुम बच्चों को बैट समझाता हूं, उन्होंने जो लाटान के यहाँ वहाँ पूजा कर दी, अब बाबा कहते हैं वो तो फिर अभी समझ भी लेंगे, यदि ग्यान तो भी अपना वो ना छोड़े न क्योंकि उनका तो शरी निर्वाह और तुमने जो शास्त्र पढ़े हैं और जो भी पूजा पाट करते हैं तो फिर उनसे तो उनके परिवार की पालना हो रही है न तो वो समझ भी जाएंगे न तो भी बाबा कहते हैं उनको मुश्किल होगे छोड़ना फि जो पिता ब्रांभा है न तो पहले ब्रांवणों की छोटी होने चाहिए अभी तुम मुखवंशा ब्रांवन बने हो गीत में सुना गीत में भी सुना पृतम आन मिलो शर्व बयापी की बात नहीं अभी तुम पृतमाएं पृतम के संमुख बैठी हुई हो पृतम अपना स और स्वर्ग का महराजा महरानी बनने लिए पुर्शार्थ करते हो यह राजियोग है इसमें प्रजायोग कम माइंद है सिर्फ राजा रानी थोड़े ही बनेंगे सब कहते हैं महराजा महरानी बनेंगे हम आये हैं राजियोग सिखने परंतु सब थोड़े ही माराजा महरानी बने के, हिम्मत चाहिए पूरा बल होना चाहिए, भक्ति मार्ग में जब नौधा भक्ति करते हैं तब साक्षात कार होता है, शीर बाबा पर बली चड़ने हैं, वास्तों में बली चड़ना भी यहां की बात है, यह भी समझाया है, गी दो दोपर से चले हैं, फिर दोपर में ही बनेंगे, मुसल्मानों ने आकर राज लिया, मुहम्मद कज नभी ने रूटा, यह सब बाते तुम जान गए हो, हमने ही पूजे से पुजारी, बन अपना मंदिर बनाया, तो कितनी हमको मिलकियत होगी, पांच हजार वर्ष की बा उसने हीरों, जवाहरों का मंदिर बनाया, उनका अपना महल क्या होगा, नाम कितना होच है, लक्षमी नारायन कितने शरंकारे हुए देखते हो, अभी तो विचारों के पास पैसा नहीं है, आगे तो लक्षमी नारायन के लिए हीरों का सब कुछ बनाते थे, बाद में सब लूट पूट ले गए, वहां तो सोने की इटे होती है, तुम उनसे महल बनाते हो, अकल भी अच्छा रहता है, सभी तो बे अकल हैं, भाबा केते हैं अभी सभी बे अकल हैं, लेकिन वहां पे सब अकल मान होते हैं, तब तो कंगाल हुए हैं ना, क्योंकि अब समझ ही नहीं पर और देवताओं पर खलंक लगा दिये, कहीं ब्रह्मा को कह दिया कि उसकी बेटी पर दिल आया, क्रिश्न को कह दिया एक सो आठ पटरानी आ थी, फिर कहते हैं, ऐसे दिखा देते हैं कि शीप स्वाम स्वेंबर करते हैं, ऐसे राम ने इतना ये किया, वो किया, फिर उन् अतलब जो मन में, आप ये बताओ, एक भगवान में इतने शक्ति नहीं होगे, कि वो अपने ही पतनी को बाहर भेजना पड़े, उसको किसी के कहने पर ऐसा ही दुख वहां होते ही नहीं, ऐसी कोई किसी तरह की बात होती ही नहीं, जिसकी वज़े से एक भगवान को अपनी आप पतनी को कहीं दूर भीजना पड़े, कोई दूसरा भी नहीं करता है, राम राज्य में, तो फिर ये रावळ और रावळ को मिक्स करके ना जाने क्या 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 के दिया, कांश और क्रिश्न को मिक्स कर दिया, सुर्पण था सब बबा ने कलके है, मुरली में कहा न, कि ये सब अभी की हैं सूर्पनाखाय, मंत्राय, जो भी द्रोपदी, दुर्शाशन, जो सब कुछ हैं ये शरीर पर आसरी अबगुणों के उपर नाम पड़े हैं। बाबा, इस तरह से हम बच्चों को समझाते हैं, बाबा कहते हैं, जो भी तुम्हारे पास था, सब कुछ लूट करके ले गए और अभी देखो तो ना समझी की वज़े से देवता और भगवान पर, शी बाबा पर कलंक लगाए हैं, इसलिए बाबा कहते हैं, यदा यदा ही ध जब इसमें प्रवेश गरू तब तो ब्राम्हनों को रचे, ब्रम्हा मुक्से भारत में ही आकर ब्राम्हन रचते हैं, विलायत जाओंगा, क्या, जो नंबर वन पावन पूचे था, पुजारी बना है, उनके ही पतित शरीर में आता हैं, त्रमोरती कहते हैं, शीब को निक निकलता बाबा केते हैं, जब मैं आओं, तब फिर त्रमोरती को रचना है ना बाबा के, तो बाबा केते हैं, त्रमोरती ब्राम्हा का त्वार्थ नहीं निकलता, बाबा केते हैं, कल्प कल्प संगंपर इस तन में आकर तुम ब्राम्हनों को रचता हूं, तुम ब्राम्हन ब्राह्मनिया को सरपुत्तम यूग है, अभी तुम इश्वरे गोध में हो, इश्वर बाबा से बेहत का वर्सा लेते हो, चाते हो, उनको ही याद करते हैं, हम उनके पास पहुँच जाएंगे, कहते हैं ना अंतकाल जो इस्तरी सुमिरे, जैसा सुमिरन वैसा जन में मिलता है यह है अंतकाल का समय, तुमको बाब बैठ समझाते हैं, इस समय मुझ बाब को ही याद करना है, देही अभी मानी भव, अशली भव अपने को आत्मा निश्चे कर मुझ परम पिता प्रमात्मा को याद करू एक चके नेश्टा में नहीं बैठना है, कमर सीधी करने की आवशक्ता नहीं है, पैर के रूपर पैर चड़ाने की आवशक्ता नहीं है, नीचे से रूपर पैर करने की जरुवत नहीं है, कोई ऐसे बैठना नहीं है, पता चला ठांगों में दर्द है, टांग तूटने वाली है, कराह रहे हैं, याद में है नहीं है, दर्द में कराह रहे हैं, बाबा तुम्हें याद करूं कि मैं दर्द सहन करूं, अरे दबा तो दे दो बाबा जब ये ठीक हो जाएगे तब तो मैं तुम्ह याद करूं तो बाबा कहते हैं मैं तो कहता ही नहीं हूँ कि तुम ऐसे कश्ट में बैठ करके मुझे याद करो बलन पर लेट चाओ अराम करो अराम से याद करो खाट भी है क्यों दिये है लेट करके एक्टम स्वतंत्र सच्ची मन से बाबा को याद करने के लिए सब अराम करो लेकिन मुझे अच्छे से और बहुत प्यार से म्यठी से याद करो सच्ची दित से याद करो तो बाबा कहते हैं नेश्चा में नहीं बैठना है बच्छे और तो चलते वृते उठते बैठते बाब को याद करते हैं बेहल backstory कपके और सभी से बुद्धी निकाल मामे कम याद करो इसी में महनत है चोरासी जन्म लिए अब यह अंतिन जन्म है तुम बाब के बनी हो तो उसने ही कितने मीठी नाम दिये हैं बाबा ने संदेशी द्वारा नाम भीजे वहाँ बहुत अच्छे चे नाम होते हैं फिर भी वही नाम पढ़ेंगे चुकल्ब पहले पढ़ेंगे सर्विब्यापी का नाम, सर्विब्यापी का अर्थ भी समझाना चाहिए न सब भक्त भगवान है तो फिर उनको मिलेगा क्या? कुछ भी नहीं? अभी तुम इश्वरे गोद में हो इश्वरे गोद से तुम ब्रामन बनते हो शूतरवर्न खतम हुआ यह बर्न है ही तुम भारतवासियों के लिए तुम जानते हो हम शूतर वर्न से ट्रांसफवर वो ब्रामन धर्म में आई है ब्रामन ब्रामनिया बही बनेंगे जो कल्प पहले बने थे जाड़ व्रधी को पाता जाता है कितने अच्छी अच्छी बाते बच्चों को सुना दे परन्तु माया का तुफवान लगने से अच्छे अच्छे बच्चे भी गिर पड़ते हैं युद्ध तो है ना तुम सर्वशक्ती मान के बच्चे हो तो माया भी कम नहीं है आधाकल प्रावड कराज है इसमें माया भी जोर से पचाड़ेगी इसको तुफवान कहा जाता है अनमान का मिसाल है ना तुमको माया के कितने भी तुफवान आएं परन्तु हिलना नहीं है समबनी इतना माया जोर से वार करे ना देखेगी लायक है वा नहीं कहते हैं बाबा हमने तो काला मुँ कर दिया काला मुँ हुआ बस बुद्धी को ताला लग जाएगा धारना होगी नहीं क्योँकि बाबा को कलंक लगाया ना लॉकिक बड़ाशकी बाब भी कहते है ना मैं राजाओं का राजा बनाने आया। राजाई जरूर स्थापन होगी इस सम्हें जितने प्राम्हन बनी हो उतने ही बने थे और बनते रहेंगे। पच्चों को याद रखना है कि उस पारलोकिक बाब का कोई बाब नहीं है। उस पार लोकिक बाबा का कोई बाबा नहीं है वह है सुप्रीम नौलेज़फुल मनुष श्रष्टी का वेजरूप चैतन्य पतित पावन रहम दिल नौलेज़फुल विल्सफुल मर्सीफुल कौन है? एक ही है ना? तो उन पर कोई विल्स करने वाला नहीं है वह है खुद ही बाप और टीचर सत्गुरू हैं बेहत बाप के घर में तुम सम्मुख बैठे हो यह है इश्वरिय को टुम्ब व्रद्धी को पाते जाएंगे चोरासी का चक्र भी बुद्धी में याद है हम सो देवता इतने जन्म, हम सो शत्रे इतने जन्म फिर हम सो देवता बनेगे माया दुख धाम बनाती है बापा कर सुख धाम बनाती है कितना सहज है खो पुर्शार्थ करना चाहिए अपका पुर्शार्थ कल्प कल्प के लिए तुम्हारा पुर्शार्थ बन जाएगा कहींगे कलब-कलपांदर हम ऐसा पुर्षार्थ करते आये ममा बाबा भी पुर्षार्थ करते हैं यहीं फिर पोज़े सो देवी देता लक्षमी नारेण बनेगे स्रीमत पर हम श्रेष्ट दे श्रेष्ट बनते हैं मीठे-मीठे सिकीलाधे बच्छो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यारो गुद मोने रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यारो गुद मोने शुक्रिया बाबा शुक्रिया धारना दिली मुखे सर पिस अंतकाल के समय में एक बाप को ही याद करने का भ्यास करना है अशरीरी बनना है कभी भी कुल कलंकित नहीं बनना है माया के तुखवानों में हिलना नहीं है सदा हर्शित रहना है अपने चेहरे रूपी दरपण द्वारा मन की शक्तियों का साक्षात कार कराने वाले योगी दुआत्मा भाव जो मन में होता है उसकी जहलक मस्तर पर जबुलाती है बाबा केते हैं देखो आपके एक्सप्रेशन से समझ आता है ना कि आप गुसे में हो या बहुत कुछ उदास मन है तो आप कितना भी स्माइल फेस पे करेंगी लेकिन यदि आप अंदर से दुखी है तो आपकी स्माइल से समझ में आ जाएगा कि आप एक्चुली में उपर से हास रहे हैं तो ऐसे ही जो परमात्मा हमें कहते हैं कि अलौक एक्ता अपने छेहरे से अपने मस्तक से जरूर दिखानी है स्वरूप बनना है, कि मैं फुरिष्टा हूं, तो फुरिष्टे कैसे होते हूं, उपर थोड़े उड़ते रहते हैं, यहां होते हुए भी नहीं होना है, संत आत्मा, जो महानात्मा होती हैं, तो जो गुरुजी बना लेते हैं, जिनको हम जी गुरुजी, जी गुरुजी क्य क्योंकि वो बहुत कम बोलते हैं, सौ में यदि एक शब्द भी बोलेंगे, लेकिन वो ऐसी बात बोलेंगे, जो आपके मन को इतना भाव पूर्ण लगेगी और इतना अच्छी लगती है, जिसकी वज़े से हम हर बात महान जी कहते हैं, तो महान आत्माओं के महान शब्द होत दर्बन चेहरा अथात मुखडा है, ध्यान रखना, कितना भी आपको हो, हमारा योग तो बहुत अच्छा है, हम सदा खुशी में नाचते, लेकिन चेहरा उदास दे, कोई नहीं मानेगा पालिया, इस खुशी की चमक चेहरे से दिखाई दे, खुश्क चेहरा नहीं दिखा दे, खुशी का चेहरा दिखाई दे, तब कहेंगे योगी दुआत में, आप दे कई भाई बहनों से सुना होगा, कि सेंटर्स पर बहनें इतने प्यार से एकनी मीथे बोलती हैं, इतने अच्छे से समझाती हैं, उनको गुस्सा नहीं आता, हर बात में इतने प्यार से बात क करती हैं, दीदी हम कितना भी परिशानी लेकर के जाएं, लेकिन वो कभी ये नहीं कहती हैं कि आप जो हमें कहना चाहिए, कि उदास नहीं करती हैं, हम्मद बढ़ाती हैं, कितना उनके चेहरे पर चमक होता है, ना कोई साज ना सज्जा फिर भी इतने खुबसूरत दिखते हैं, इससे सब बोल पर सुना है ना, आच्छा क्योंकि वो क्या है, क्या है, बाबा जो हमें बताते हैं उस पर चलते हैं, स्रीमत देते हैं, तो खुशी का चेहरा दिखाई दे, ना, तब कहींगे योगी तु आत्मा, स्लोग है, जब सरल स्वभाव, सरल बोल, सरल ता संपन कर्म हों, तब बाब का नाम बाला कर सकेंगे, जब सरल स्वभाव, सरल बोल, सरल संपन कर्म हों, तब बाब का नाम बाला कर सकेंगे, अच्छा, ओम शैंती, ओम शैंती,